नमस्कार दोस्तो अभी अभी दू मिनट पहले की सबसे भड़ी खबर इस वक्ता रही है राईवार को नरंदर मूदी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की सफत लेंगे राश्टपती भावन में कार्रे करम का आयोजन फ्याजारा है जिसमें कैई विदेशी महमान भी सिरकत करने वाले ही वही इस समारों में सामिल होने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष मरली का अरजुन खड़के को भी निमंत्रन दिया गया है वही कांग्रेस ने एक बयान में कहा कि घरगे राज्ये सवा में विपख्ष के नेता के रूप में भाग लेंगे सूत्रों ने बता है कि आज के समारों के लिए घरगे को निमंत्रन कल देर रात भाजपा नेता प्रलाद जोसी ने दिया था और आप दुस्तों प्रधान मंत्री मोदी के सफ़त ग्रैन में सामिल होंगे कांग्रेस के अध्यक्ष मलिका अरजुन खरगे और दुस्तों कांग्रेस ने एक बयान में ये काया है कि खरगे जी राज्ये सवा में विपख्ष के नेता के रूप में भाग लेंगे इस वक्त की सबसे भड़ी ख़वर सामने आ रही है अगले एक घंटे के भीतर प्रधान मंत्री मोदी तीसरी बार पीम पद की सफ़त लेने जा रहे हैं जिसमें स्रीलंका, भूटा, नेपाल, बांगलादेश की प्रधान वंत्री और राष्टपती तुस्तों सामिल हो रहे हैं इस समय राष्टपती भवन सजकर तैयार है पूरे दिल्ली में हाई अलट जारी कर दिया है पीम मोदी के सफ़त के कारेकरम को देखते हुए दो दिन के लिए दिल्ली में धारा 144 भी लागु कर दी गई है तो इस वक्त के सबसे भड़ी खबर सामने आ रही है पीम मोदी 3.0 सफ़त ग्रहन में कांग्रेश नेता मली का आरजुन खड़के हो सकते हैं सामिल क्योंकि देल रात उनको नियोता मिल चुका है इस वक्त की सबसे भड़ी खबर सामने आ रही है और इंतियार की घड़ी कुछी घंटे में समाप्त हो जाएगी जब प्रधान मंत्री तीसरी बार पीम पद की सफ़त लेंगी आपको पूरी जानकरी आगी मिलती रहेगी चेनल को सबस्क्राइब करें आप अपने राय कोमेंट में लिखें